जय माता दी मित्रों, सभी साथियों को नमस्कार। कुंभ लग्न और कुंभ राशि वालों के लिए गोचर में अभी बहुत सारे प्रकार से, यानी कि कम से कम पाँच प्रकार से राजयोग बन रहा है। कौन कौन सा राजयोग बन रहा है, कैसे बन रहा है, ये सारी बातें मैं भी आपको बतलाऊँगा। मित्रों, जो आप नए हैं तो निश्चित रूप से चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, क्योंकि इस चैनल पर astrology की जो बातें बतलाई जाती हैं वो क्यों होती है, कैसे होती हैं और उसका मैथमेटिकल एनालिसिस कैसे होता है, ताकि आप भी समझ भी पाएँ कि ये चीज़ जो हो रही है वो किस वजह से हो रही है। वो सारी बातें मैं बतलाता हूँ, इसीलिए आप लोग चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लें। कुंभ लग्न का जो स्वामी है यानी कि लॉर्ड, वो शनिदेव हैं और शनिदेव अभी आपके लग्न में ही हैं और साथ ही साथ आपके ऊपर शनि की साढ़े साती भी चल रही है। हालांकि शनि की साढ़े साती अभी चलती रहेगी, लेकिन चूंकि शनि लग्न में आपके स्वगृही होकर के बैठे हैं तो वो एक पंच महापुरुष योग बनाए हुए हैं जिसका शुभ फल आपको मिलेगा। अगर आपकी लग्न कुंडली में शनि अगर पीड़ित नहीं है तो निश्चित रूप से इसका शुभ फल मिलेगा। मित्रों, ब्रह्मांड में अभी कुंभ लग्न के लिए, कुंभ राशि वालों के लिए पांच प्रकार से बहुत बड़े बड़े राजयोग बन रहे हैं। कौन से बन रहे हैं और वो क्या फल देंगे और वो योग बन कैसे रहा है, ये जानेंगे। मित्रों, सबसे पहले अगर हम देखें तो शनि की साढ़े साती चल रही है और साथ ही साथ साढ़े साती में शनि गोचर में स्वगृही होकर के बैठे हुए हैं और वो भी लग्न में ही बैठे हुए हैं, तो वो अच्छा ही फल देंगे। अब जब शनि लग्नेश होता है, कुंभ लग्न और कुंभ राशि में शुक्र जो होता है वो आपका दो, एक केंद्र और एक त्रिकोण का स्वामी हो जाते हैं, यानी कि फोर्थ हाउस का और नाइन्थ हाउस का, दोनों का जो स्वामी आपके होते हैं वो वीनस होते हैं, शुक्र होते हैं। मित्रों, सबसे बड़ी बात यह है कि शुक्र अभी आपके दिसंबर में, पूरा दिसंबर शुक्र आपके नवम भाव में रहेंगे। नवम भाव जो होता है वो भाग्य का होता है। भाग्य का स्वामी अपने ही घर में बली होकर के बैठेंगे, यानी कि शुक्र अपने ही घर में बैठेंगे। और शुक्र क्या है? वैभव है। वैभव है, जो भी कुछ आरामदायक जो चीज़ें होती हैं, जो भी चीज़ आप समझते हैं, जो जो आपकी इच्छाएं होती हैं, शुक्र क्या है? इच्छा है। जो भी आप इच्छा करते हैं, जिस चीज़ के बारे में आप सोचते हैं, धन, वैभव, मोटर, गाड़ी, जो भी चीज़ आप आरामदायक स्थिति पाने के लिए जो चीज़ चाहते हैं वो सब शुक्र है। और वो शुक्र अभी अपने ही राशि में, अपने ही घर में, आपके भाग्य भाव में गोचर करने जा रहे हैं और साथ ही साथ उस पर शुभ ग्रहों की भी दृष्टि है।
उस पर बृहस्पति की भी दृष्टि पड़ रही है, यानी कि बृहस्पति एक नंबर में है, यानी कि मेष में है, और सात नंबर उससे सप्तम भाव में, यानी कि गुरु और शुक्र का समसप्तक योग बनने जा रहा है, जो कि बहुत ही बड़ा राजयोग है। साथ ही साथ वही शुक्र शनि के साथ नव पंचम योग बनाने जा रहे हैं। शुक्र आपके नवम भाव में और शनि आपके लग्न में, तो शनि से शुक्र नवम और शुक्र से शनि पंचम, यानी कि नव पंचम योग बनाने जा रहे हैं। और जब लग्नेश और नवमेश में नव पंचम योग बनता है तो ये बहुत बड़ा प्रबल राजयोग होता है। मित्रों, वैसे भी कुंभ लग्न की कुंडली में शुक्र जो होता है वो प्रबल बली राजयोग कारक होता है। प्रबल बली राजयोग कारक कोई भी प्लेनेट तब होता है जब वो लग्न में केंद्र और त्रिकोण दोनों का वो लॉर्ड हो। तो आपके कुंडली के अंदर शुक्र जो है वो केंद्र का भी लॉर्ड है और त्रिकोण यानी कि फोर्थ हाउस और नाइन्थ हाउस। तो शुक्र अभी आपको सबसे ज़्यादा अधिक शुभ फल देने वाले हैं। शनि ने पंच महापुरुष योग बनाया हुआ है। शनि और शुक्र का नव पंचम योग भी बन रहा है और शुक्र पर बृहस्पति की सप्तम दृष्टि, बृहस्पति और शुक्र समसप्तक योग बना रही है। यानी कि शुक्र, शनि, बृहस्पति इन तीनों ने काफी अच्छा योग भी बनाया है और जो आपको फायदा भी देगा। जब लग्न में शनि होते हैं तो दसम भाव पर में शनि की दृष्टि होती है, दसम दृष्टि, तो दशम भाव यानी कि आपका कर्म भाव, और कर्म भाव पर में शनि की दृष्टि बहुत ही अच्छा, यानी कि एक ऐसा काम करवाती है जिसमें आपका प्रभुत्व रहता है। दसवें मंगल अभी आपके बीच में पंच महापुरुष योग भी बनाएंगे और साथ ही साथ जब बुध आपका एकादश भाव में जाएंगे तो पंचम भाव में अपनी दृष्टि देंगे, स्वदृष्टि देंगे, उससे भी काफी अधिक आपको फायदा होने वाला है। मित्रों, इस तरीके से आपका जो कारक ग्रह है शुक्र और शनि और बुध, ये तीनों ही दिसंबर तक, पूरे दिसंबर तक काफी अच्छी स्थिति में है और इसको आपको इसका लाभ भी लेना चाहिए। आपको इस समयावधि में अधिक मेहनत करना है अपने काम में। आपको सबसे ज़्यादा जो परिस्थिति अच्छी आपकी बन रही है वो बिजनेस में बन रही है, यानी कि बिजनेस का जो भाव होता है, साझेदारी का जो भाव होता है, वो सप्तम भाव बहुत ही अच्छा होने जा रहा है। उस पर बृहस्पति की भी दृष्टि है।
और साथ ही साथ भाग्य का स्वामी जहाँ जहाँ भाग्य की आवश्यकता होती है, कुछ काम ऐसे होते हैं जो भाग्य की वजह से रुक जाते हैं। तो जब कभी कहते हैं ना कि भाग्य की आवश्यकता है, तो ये जो अभी 31 दिसंबर तक का समय है, इसमें आपको भाग्य पूरी तरीके से साथ देने वाला है। तो इसमें भाग्य का साथ साथ ही साथ अपनी मेहनत जारी रखें और इसमें आपको पूरा फायदा मिलेगा। नव पंचम योग और समसप्तक योग जब शुभ ग्रहों के साथ बनता है तो काफ़ी अच्छी स्थिति बनती है। तो इन सारी चीज़ों में आपको अच्छा फायदा होगा। साथ ही साथ अभी आपका शनि की साढ़े साती चल रही है, तो इसमें होता यह है कि अगर आपकी लग्न कुंडली के अंदर अगर शनि पीड़ित होंगे तो पीड़ा भी देते हैं। तो शनि के साढ़े साती के उपाय के लिए आप शनि का जो तांत्रिक मंत्र है ओम शम शनैश्चराय नमः, इसका जाप करें। अगर कर सकते हैं तो आप दशरथ कृत शनि कवच भी पाठ करें, साथ ही साथ हनुमान चालीसा और सुंदरकांड भी पाठ करें। और शनिवार के दिन पीपल में जल अवश्य दें। पीपल में जल देने से शनि देव का जो भी जो नेगेटिविटी होती है लाइफ की, वो दूर हो जाती है। जल्दी मैं इस पर आपको पूरी डिटेल इसकी जो स्टोरी है वो बताऊंगा कि पीपल में जल देने से शनिदेव कैसे शांत होते हैं। मित्रों, लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।